C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
पाठ ग्यारह, Raheem के दोहे, पृष्ठ संख्या तिरासी। कही Raheem संपत्ति सगे, बनत बहुत बहु रीत, बिपति कसौटी जे कसे, तेई सांचे मीत। जाल परे जल जात बही, तजी मीनन को मोह, रहीमन मछरी नीर को, तऊ न छांडती छो। तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियत न पान, कही Raheem पर काज हित, संपत्ति सच ही सुजान। थोथे बादर क्वार के, ज्यों Raheem गहरात, धनी पुरुष निर्धन भय, करें पाछली बात। धरती की सी रीत है, शीत घाम औ मेह, जैसी परे सो सही रहे, त्यों Raheem यह देह। पृष्ठ संख्या चौरासी, प्रश्न अभ्यास, दोहे से। प्रश्न एक, पाठ में दिए गए दोहों की कोई पंक्ति कथन है और कोई कथन को प्रमाणित करने वाला उदाहरण। इन दोनों प्रकार की पंक्तियों को पहचानकर अलग-अलग लिखिए। प्रश्न दो, Raheem ने क्वार के मास में गरजने वाले बादलों की तुलना ऐसे निर्धन व्यक्तियों से क्यों की है जो पहले कभी धनी थे और बीती बातों को बताकर दूसरों को प्रभावित करना चाहते हैं? दोहे के आधार पर आप सावन के बरसने और गरजने वाले बादलों के विषय में क्या कहना चाहेंगे? पृष्ठ संख्या पिचासी, दोहों से आगे। इन दोहों में बताई गई सच्चाइयों को यदि हम अपने जीवन में उतार लें तो उनके क्या लाभ होंगे? सोचिए और लिखिए। क, तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियत ना पान, कही Raheem पर काज हित, संपत्ति सच ही सुजान। ख, धरती की सी रीत है, शीत घाम और मेह, जैसी परे सो सही रहे, त्यों Raheem ये देह। भाषा की बात। एक, इन शब्दों के प्रचलित हिंदी रूप लिखिए, जैसे परे की जगह पर पड़े। शब्द हैं विपति, मछली, बादर, सीत। दो, ये उदाहरण याद रखिए। क, बनत बहुत बहुरीत। ख, जाल परे जल जात बही।
इन उदाहरणों की पहली पंक्ति में ब का प्रयोग कई बार किया गया है और दूसरी में जा का प्रयोग। इस प्रकार बार बार एक ध्वनि के आने से भाषा की सुंदरता बढ़ जाती है। वाक्य रचना की इस विशेषता के अन्य उदाहरण खोज कर लिखिए।
अभी आप सुन रहे थे ये पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.